अथॉरिटी नोटिस आया तो दिखाया अथॉरिटी, दिखाया अथॉरिटी नोटिस आया तो
कहाँ है नोटिस? कहाँ है सिग्नेचर? कहाँ लिखा है कि शेड डालना इलीगल है? कहाँ लिखा है?
ये गलत है। मोटी सिर्फ इंटेंशन से हो रहा है, इंटेंशनली हो रहा है सारा काम।
एक औरत के पीछे चल रहे हैं सब।
Noida अथॉरिटी इस सोसाइटी को बदनाम कर, बर्बाद करना चाहती है एक आदमी की वजह से, सिर्फ एक आदमी की वजह से।
कैमरा ऊपर ले जाओ ना आप लोग, कैमरा ऊपर ले जाओ, दिखाओ उनको क्या गिराया हुआ है ऊपर।
बता दिया ना, देख लो दिखाओ ना गंदगी ऊपर से गिरती है पत्थर, कौन बचेगा, मरेगा।
मेहरबानी, जो मेहरबानी करी है ऊपर से सबने, उसको दिखाइए।
ये सेफ्टी के लिए है, टेम्परेरी टेम्परेरी है।
ये इतना छोटा बच्चा कौन गारंटी देगा? रितु महेश्वरी गारंटी देगी क्या कि ऊपर से कुछ भी नहीं गिरेगा यहाँ पे नीचे?
इसमें कौन सा परमानेंट स्ट्रक्चर से क्या मैंने छेड़छाड़ करी है? अपनी सेफ्टी नहीं करेगा कोई आदमी यहाँ पे, अपनी सेफ्टी नहीं करेगा। एक भी नोटिस नहीं आया।
कोई नोटिस नहीं आया।
कहाँ दिखाया अथॉरिटी नोटिस आया तो दिखाया अथॉरिटी, दिखाया अथॉरिटी नोटिस आया तो
कहाँ है नोटिस? कहाँ है सिग्नेचर? कहाँ लिखा है कि शेड डालना इलीगल है? कहाँ लिखा है?
ये गलत है। मोटी सिर्फ इंटेंशन से हो रहा है, इंटेंशनली हो रहा है सारा काम।
एक औरत के पीछे चल रहे हैं सब।
Noida अथॉरिटी इस सोसाइटी को बदनाम कर, बर्बाद करना चाहती है एक आदमी की वजह से, सिर्फ एक आदमी की वजह से।
कैमरा ऊपर ले जाओ ना आप लोग, कैमरा ऊपर ले जाओ, दिखाओ उनको क्या गिराया हुआ है ऊपर।
बता दिया ना, देख लो
मेहरबानी, जो मेहरबानी करी है ऊपर से सबने, उसको दिखाइए।
गंदगी ऊपर से गिरती है पत्थर, कौन बचेगा, मरेगा। ये सेफ्टी के लिए है, टेम्परेरी टेम्परेरी है।
ये इतना छोटा बच्चा कौन गारंटी देगा? रितु महेश्वरी गारंटी देगी क्या कि ऊपर से कुछ भी नहीं गिरेगा यहाँ पे नीचे?
इसमें कौन सा परमानेंट स्ट्रक्चर से क्या मैंने छेड़छाड़ करी है? अपनी सेफ्टी नहीं करेगा कोई आदमी यहाँ पे, अपनी सेफ्टी नहीं करेगा।
कि किस तरह से प्रतिक्रियाएं, एक तरफ तो सोसाइटी के लोग हैं और दूसरी तरफ श्रीकांत त्यागी की पत्नी की भी हमने बात आपको सुनाई। रितु हमारे साथ, हमारी संवाददाता इस वक्त सोसाइटी में मौजूद है। रितु, एक बार जरा जल्दी से तस्वीरें दिखाइए क्या चल रहा है। और हम देख रहे हैं कि लोग ये कह रहे हैं कि ये ये पेपर जो है हमें नहीं पता था, ये आदेश कैसे आया है, किसने दिया है, कैसे आइडेंटिफाई किया है। क्या सच में ये अचानक कार्रवाई हुई है या लोगों को पहले जानकारी दी गई कि ऐसी आज कार्रवाई होने वाली है?
बिल्कुल, हमने तमाम सुबह से जितने भी लोगों से बातचीत करी है सोसाइटी के, खास तौर पे जो ग्राउंड फ्लोर के फ्लैट ओनर्स थे, उनका एक सुर से एक मत से यही कहना था कि उनको कोई नोटिस नहीं जारी किया गया, कोई जानकारी नहीं दी गई थी। हालांकि अगर हम बात करें तो अभी से अड़तालीस घंटे पहले जब यहाँ पर इस सोसाइटी के बाहर त्यागी समाज के लोग अनु त्यागी के समर्थन में यहाँ पर आ, प्रदर्शन कर रहे थे, उस दौरान जब Noida Authority की टीम यहाँ पहुंची थी, उस दौरान Noida Authority ने कहा था कि ये सोसाइटी का सर्वे कराया जाएगा और सोसाइटी की जो डिज़ाइन है उससे मैच किया जाएगा। उसके बाद जो तमाम एरियाज निकल कर आएंगे, जो इंक्रोच्ड होंगे, उस पर बुलडोजर चलाया जाएगा। ये फैसला लिया गया था और उसी फैसले के तहत आज यहाँ पर बुलडोजर आया। लेकिन आप इस हमने जितने भी लोगों से बातचीत करने की कोशिश की, उनमें से हर किसी ने कहा कि आज सुबह उनको अखबारों से, मीडिया के जरिए ये जानकारी मिली कि उनकी सोसाइटी में बुलडोजर चलेगा। और इस वक्त हम आपको बिल्कुल लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से हर कोई जो है हतोत्साहित है। हम कोशिश करेंगे यहाँ पर मौजूद कुछ फ्लैट ओनर से बातचीत करने की। मैडम मैडम एक सेकेंड, नहीं नहीं अभी कोई बाइट देने की भी स्थिति में नहीं है, हमसे बातचीत करने की भी यहाँ स्थिति में नहीं है। आप सीधे तौर पर देखिए कि किस तरीके से जो तमाम लोग हैं, ज़्यादातर लोगों को ये
अभी छह महीने पहले घर लिया हमने, छह महीने पहले घर लिया हमने।
ना उन तक कोई नोटिस जारी किया गया, ना उन तक ये मैसेज दिया गया लीगली कि उनकी सोसाइटी को उनकी बालकनी जो उन्होंने बनाई है, हालांकि उन्होंने जो तमाम हमें पेपर्स दिखाए, तमाम सबूत उन्होंने पेश किए जिसके आधार पे उन्होंने कहा कि कई सारे ऐसे ग्राउंड फ्लोर पे जो टेम्पररी बालकनी बनाए हैं फ्लैट ओनर्स ने, उन्होंने तकरीबन साढ़े तीन लाख तक रुपए, जो कि दस प्रतिशत उस वक्त जो उन्होंने फ्लैट खरीदे थे उस रेट का था, उसको पे करके उन्होंने वो बालकनी जो है टेम्पररी शेड बनाए थे जिसको आज तोड़ा जा रहा है।
जी
हम सीधे तौर पर आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये अलेक्जेंडर ब्लॉक के पीछे की कुछ ग्राउंड फ्लोर की बालकनीज है जहाँ पर जे सी बी पहुंची है।
रितु, ये भी बताइए कि ये जो सोसाइटी में जो मैनेजमेंट कमेटी होती है या आर डब्ल्यू ए के जो आ, मेंबर्स होते हैं, पदाधिकारी होते हैं, क्या उनकी तरफ से कहीं कोई बात कही गई है कि भाई ये जब बेची गई या खरीदी गई या जो बनाया गया उस वक्त उन्होंने क्या कहा था और अब क्या कह रहे हैं?
जी बिल्कुल, हमारी कोशिश रही कि हम आर डब्ल्यू ए तक पहुंचे, हालांकि उनकी तरफ से नो कमेंट्स का ही हर, हर बार हमें यही कहा गया कि उनकी तरफ से कोई कमेंट्स नहीं है। फिर हमने जब इस बात की तस्दीक करने की कोशिश करी जो ग्राउंड फ्लोर पे मौजूद फ्लैट ओनर्स है उनसे, तो साफ तौर पे उनका भी यही कहना था कि सोसाइटी में लीगली कोई आर डब्ल्यू ए ही नहीं है और इसी आधार पर क्योंकि इन तक कोई कम्युनिकेशन भी नहीं पहुंचा, क्योंकि लीगली इन्हें कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं मिला, क्योंकि जो आर डब्ल्यू ए है वो अनऑथराइज्ड है अपने आप में। ऐसे में इनका सीधे तौर पर कई जो ग्राउंड फ्लोर के फ्लैट ओनर्स हैं उन्होंने ये भी कहा कि ये राजनीतिक रंग देने की भी कोशिश हुई है, कुछ लोगों के उन्होंने नाम रखे।
नहीं रितु, लेकिन एक स्वाभाविक प्रश्न ये उठता है, जब लोग कह रहे हैं कि हमारे पास कागज है, हमने परचेस किया है, हमने पे किया है, तो क्या ये कागज बिल्डर्स द्वारा दिए गए?
तमाम हमें सुबह से ही इस खबर पे जब से हम बने हुए लगातार इन जी
ये जो राइट्स हैं या जो खरीदने का काम, पैसा लेने का काम, ये बिल्डर्स के द्वारा किया गया और किस आधार पर किया गया, इस बारे में कुछ पता चल पा रहा है?
जी बिल्कुल, हमने ये सुबह से ही ये खबर दिखाई कि जो तमाम ग्राउंड फ्लोर के फ्लैट ओनर्स थे जिनके पास कागज मौजूद थे, उन्होंने हमें साफ तौर पे दिखाया और वो Noida Authority से ही मिले हुए कागज थे जो उनको बिल्डर्स के थ्रू मिले थे।
हम्म
और इसी लिहाज से जो तमाम ग्राउंड फ्लोर के फ्लैट ओनर्स थे उनका सीधे तौर पर यही कहना था कि आखिर जब हमने लीगली तौर पर इसे खरीदा है, और कई सारे ऐसे फ्लैट ओनर्स थे जिन्होंने हमें ये भी आ, पेपर्स दिखाए जिसके आधार पर उनको कहा गया था कि अगर वो एक्सटेंडेड बालकनी चाहते हैं, अगर बालकनी पे ओवरशेड बनाना चाहते हैं तो उन्हें पेमेंट करना पड़ेगा एक्स्ट्रा, नहीं तो उनके फ्लैट को कैंसिल कर दिया जाएगा।
जी ठीक है, आप जरा लोगों से भी बातचीत करते रहे वहां जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई है या वहां पर जो लोग मौजूद हैं, प्रत्यक्षदर्शी हैं सोसाइटी में रहने वाले, और जैसा कि आपने बताया भी कि भाई अथॉरिटी की तरफ से ही उनको ये पेपर्स दिए गए, ये परचेजिंग की गई, तो भला अथॉरिटी ने उन पेपर्स पर क्या रिएक्ट किया? अगर आज अथॉरिटी की तरफ से कार्रवाई की जा रही तो सवाल यह है कि वो पेपर क्या अथॉरिटी के अधिकारियों को यहां के लोग दिखा रहे हैं कि आपकी तरफ से भी ये ओनरशिप के लिए हमें दिया गया था पेपर जिसके लिए हमने पे किया? लोगों ने क्या वो कागज अधिकारियों को दिखाए, क्या कहा उन्होंने?
बिल्कुल सीधे तौर पर मेरा भी यही सवाल था और उन्हीं ग्राउंड फ्लोर के जो फ्लैट ओनर्स हैं उन्होंने सीधे तौर पे हमें बताया और हमें दिखाया कि वो गए थे, Noida Authority के ऑफिस गए थे, रितु माहेश्वरी से उन्होंने सीधे तौर पे सवाल किए थे और पूछा था और जो तमाम उनके पास सबूते हैं उसको भी दिखाया था। लेकिन रितु माहेश्वरी ने सीधे तौर पर उन्हें कहा था कि कार्रवाई तो होगी। ये हम नहीं कह रहे, ये उनके शब्द है, ये जो तमाम ग्राउंड फ्लोर के फ्लैट ओनर्स हैं ये उनके शब्द है। उन्होंने हमें यही कहा कि उनको रितु माहेश्वरी ने ये बात कही। तो सीधे तौर पर इसी वजह से ये जो तमाम फ्लैट ओनर्स हैं इन्हें समझ नहीं आया कि आखिर इंक्रोचमेंट होता क्या है, क्योंकि इनके पास तो लीगल तौर पर पेपर्स मौजूद है, इसके बावजूद कहा जा रहा है कि ये जो इन्होंने ओवरशेडेड बालकनी के ऊपर बनाया है, ओवरशेडेड जो बालकनी है ये इलीगल है।
ठीक है।